सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम और मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। दर्शकों, हमारा एकमात्र ऐसा कार्यक्रम जहां हम आपको तिथि अनुसार उसके पर्व का महत्व बताते हैं कि कौन सी तिथि पर कौन सा पर्व का क्या महत्व है। तो आज कामदा एकादशी है। चैत्र शुक्ल पक्ष में कामदा नाम की एकादशी होती है। कामदा एकादशी जैसे फलदा एकादशी भी कहते हैं। इसे श्री विष्णु भगवान का उत्तम व्रत कहा जाता है। तो आइए जानते हैं कामदा एकादशी के बारे में।
पौराणिक कथा के अनुसार पुंडरीक नाम का एक राजा था। यहाँ नाम, अप्सराएं, गंधर्व और किन्नर रहते थे। इनमें एक अप्सरा का नाम ललिता था। वह अपने पति ललित के साथ रहती थी। ललित नाग दरबार में गायक और नर्तक था। एक दिन ललित राजा पुंडरीक के दरबार में प्रस्तुति दे रहा था। तब उसे अपनी पत्नी की याद आ गई, जिस कारण गायन में गलती कर बैठा। नाराज होकर राजा पुंडरीक ने उसे राक्षस बनने का श्राप दे दिया। पति को श्राप मिलने से ललिता बेहद दुखी हो गई। पति को श्राप से मुक्ति दिलाने के लिए प्रयत्न करने लगी। एक मुनि ने ललिता को कामदा एकादशी व्रत रखने की सलाह दी। ललिता ने पूरे विधि विधान से कामदा एकादशी का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से ललित को राक्षस योनि से मुक्ति मिल गई।
कहते हैं कि एकादशी के व्रत रखने से सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। भगवान विष्णु के आशीर्वाद से कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। मृत्यु के पश्चात मोक्ष भी मिलता है। जाने या ना अनजाने में अगर आपसे कोई गलती हो जाती है जिसका आपको प्रायश्चित करना हो तो आपको कामदा एकादशी का व्रत रखना चाहिए। तो आइए जानते हैं एकादशी के व्रत का महत्व। जानेंगे कि व्रत के दौरान ऐसी कौन सी बात का ध्यान रखना चाहिए।
कामदा एकादशी व्रत रखने से पाप मिटते हैं और मोक्ष मिलता है। धार्मिक दृष्टि से ब्रह्म हत्या का पाप सबसे बड़ा पाप माना जाता है। जो लोग कामदा एकादशी व्रत रखते हैं वे श्री हरि विष्णु की कृपा से ब्रह्म हत्या के दोष से मुक्ति पा सकते हैं। यदि आप एकादशी व्रत रखते हैं तो आपको पूजा के समय कामदा एकादशी व्रत कथा का पाठ अवश्य करना चाहिए। व्रत कथा के पाठ से व्रत का महत्व पता चलता है और व्रत का पूरा फल प्राप्त होता है। विष्णु पूजा में पंचामृत एवं तुलसी के पत्ते का उपयोग अवश्य करना चाहिए।
ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु के आशीर्वाद से कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। जैसे ललिता ने पूरे विधि विधान से कामदा एकादशी का व्रत किया था। इस व्रत के प्रभाव से ललिता को राक्षस योनि से मुक्ति मिल गई थी। तो आइए जानते हैं कामदा एकादशी की पूजा की विधि क्या है।
एकादशी व्रत के एक दिन पहले ही नियमों का पालन करना जरूरी है।
एकादशी के एक दिन पहले पूरे दिन ब्रह्मचर्य का पालन करें। एकादशी के एक दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और व्रत का संकल्प लें। भगवान विष्णु की प्रतिमा या फोटो स्थापित करें। श्री हरि को पुष्प, फल, तिल, दूध, पंचामृत इत्यादि चढ़ाएं। कपूर की आरती करें और प्रसाद बांटें। विष्णु सहस्त्र नाम का जाप करें। द्वादशी तिथि यानी कि 13 अप्रैल को ब्राह्मणों को भोजन करवाकर दक्षिणा दें।
दर्शकों, आज हमने आपको बताया कि कामदा एकादशी का महत्व क्या होता है, साथ ही बताया कि कामदा एकादशी की पूजा कैसे की जाती है। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।